हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आज मैं आपके साथ सेयर करूंगी संकट मुचन स्री हनमान जी की एक सिद्व चमतकारी चौपाई यदि आपने इस चमतकारी चौपाई को किसी भी समय या कोई भी कारी करते समय बिस्तर पर लेटे लेटे या बैठे बैठे मन ही मन एक बार बोल दिया या सच्चे मन से सुन पिलिया तो यकीन मानने तुरंथ ही चमतकार होगा या संकट मुचन स्री बजरंग बली जी आपके पास तुरंथ आकर आपकी रक्षय करेंगे और आपके जीवन की सभी विखन बादा वो समस्त परकार की परिशानियों का अंत कर देंगे साथ ही घर की दुख दरिदिता मिटा देंगे वो आपकी रक्षय करेंगे दोस्तों यह सिद्य चौपाई वे भक्त जरूर सुने जिसके घर में हमेशा कलेस बना रहता है जीवन में परिशानिया हुआ संकट परती दिन बढ़ती जा रही है कारे बनते बनते बिगड़ जाते हैं और जीवन में हमेशा निरासा बनी रहती है तो उन सभी से निवेदन है इस चमतकारे चौपाई को ध्यान से सुने और किसी भी समय कोई भी कारे करते समय या विस्तर पर लेटे लेटे या बैठे बैठे सिर्फ एक बार मन ही मन बोले प्रभु जी की तुरंत ही किरपा होगी और जीवन के समस्त संकट वा अंधकारों का अंत हो जाएगा दोस्तों आएए इस महा सक्तिसाली चौपाई को जाने आप सभी जानते हैं कि संकट मोचन सरी हनमान जी महराज के नाम इस्मरण मात्र से जीवन की समत संकटों का अंत हो जाता है इस चौपाई को बहुत ही ध्यान से सुने और नित्य चाप करें संकट मोचन सरी हनमान जी महराज का इस चमत कारे चौपाई का जाप करने से जीवन के समस्त परकार के विग्न बाधा वह संकट दूर हो जाते हैं और जीवन में सुखी प्रापती होती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाब